हेलो बच्चो आज हम मधुबन देखेंगे मधुबन ये एक निवास्थान है ये लिखा है अनुराग वर्माजी ने तो चलो अनुराग वर्माजी का हम परिचे देखते हैं अनुराग वर्माजी ने हिंदी में विपूर्ल लेकन किया है आपकी बाशाधार आप्रवाह सरल एवं आशय संपन्न ओती है आप हिंदी के जाने माने लेखागे तो गद्धे संबंदी उनका परिचे देखते है प्रस्तुत पाठ में श्री अनुराग वर्मा ने प्रसिद् प्रेना लोगिक पार लोगिक प्रेम जेश की राहितितिक स्थिति आजी पर प्रश्ण पुचे है डॉक्टर वार्माजी ने इन प्रश्णों के बड़ी बेबाकी से उत्तर दिये है तो चलो अब हम ये देखते है मदुबन सुभा का समय था में डॉक्टर रामकुमार वार्माजी के प्रायाक स्थित निवास मदुबन की और पूरी रप्ता से चला जा रहा था क्योंकि 10 बजे उनसे मिलने का समय तय था देखिये 10 बजे का समय लिया था यसलिए डॉक्टर राजकुमार वार्माजी के प्रायाक स्थित निवास मदुबन की और पूरी रप्ता से चा रहे थे वेशे तो मेने डॉक्टर साहब को विभिन उत्सवो संगोष्टियो एवं सम्मेलोनों में देखा था उन्होंने कहा का देखा था? उत्सवो संगोष्टियो एवं सम्मेलोनों में देखा था परन्तु इतने निकर से मुलाकात करने का यह मेरा फोला उसर था मेरे दिगमाग में विभिन्न विचारों का ज्वार उट्रा था याने विभिन्न विचार आ रहे थे देखिए कौनकों से विचार आ रहे थे? केसे होगे डक्टर सहाब? केसा वेवर होगा उनका? उस आहित्य मनेश्ची का आदी उनके मन में विचार आ रहे थे इन तमाम उट्थे और बेट्थे विचारों के लिए मैंने उनके निवास्तान मधुबन में प्रविश्किया कहा प्रविश्किया? तो मधुबन में काफी साहस करके दरवाजे पर लगी गंटा बज़ाई नोकर निकला और पूच बेटा क्या आप अनुराग जी है? मैंने उत्तर में सिर्फ हा कहा उसने मुझे ड्राइंग रूप में बिठाया और यह कते हुए चला गया कि डक्टर साहब आ रहे है इतने में डक्टर साहब आ गये डक्टर साहब आने के बाद क्या हुआ? अनुराग जी केसे आना हुआ? आते ही उन्होंने पूचा डक्टर साहब ने अनुराग जी से पूचा मैंने कहा याने अनुराग जी ने कहा इसलिए में आया हो डक्टर साब ने क्या कहा फिर साब ने बड़ी सरलता से कहा अच्छा तो फिर पूचिये प्रेश्न क्या किया अनुराग साब जीने पहले डक्टर साब कावे रश्न की प्रेना आपको कहां से और केसे प्राक्त हुई इस संदर्व में कोई ऐसा प्रेश्न पताने का कश्ट करे जिसने आपके जीवन के अंतरंग पहुर्णों को महत्व पुर्ण मोर दिया हो यह प्रेश्न पुष्णने के बाद क्या कहा उनुने पहले तो मेरे जीवन में समाज की अंध व्यवस्ता के प्रती विद्रोह अपने आभी उदित हुआ था सन 1921 में जब मैं केवल साड़े पंद्र वर्ष का था देखिये जब वे केवल साड़े पंद्र वर्ष के थे तभी गांजी जी के अचोयोग आंधोलन में पारिवारिक एवं सामाजीक व्यवधानों से संगर्ष करते हुए उन्होंने भाग लिया था उस समय स्कूल छोनने की बाद तो सोची भी नहीं चाल सकती थी मगर मध्य प्रदेश के अंतरगत नर्शियपूर में मौलाना शोकत अली साहब आये कोन आया तो मौलाना शोकत अली साहब आये और क्या बोले गांधी जी ने कहा है कि अंग्रेजी की इस तालिम गुलाम बनने का एक नुसका है तत पश्टाद आवाज तेत करते हुए कहने लगे है कोई माई का लाल जो कह दे की मैं कल से स्कूल नहीं जाऊंगा मैंने अपनी मा के आगे बड़ी ही स्रद्धा से स्कूल न जाने की गोश्ना कर दी देखिए उन्होंने भी क्या किया स्कूल ने जाने की गोष्णा कर दी सब भी लोग सकते में आ गई बात भी अजिब थी कि उन दिनों एक दिप्ती कलेक्टर का लड़का विद्रहो कर जाए देखिए ये लड़का विद्रहो कर रहा है इसमें सबको आश्चर्य हुआ था लोगोंने बहु समझाया क्या समझाया पिता जी की अब आगे का पड़ना देखिए नोकरी की बात कही पलंतु मैं घर से निकल पड़ा क्योंकि गांधी जी का आदेश मानना था उस प्राकार सर्वर प्रथम मैंने सत्य एवं देश के लिए विद्रहो किया देखिए उन्होंने कह किया सत्य एवं देश के लिए विद्रहो किया था तब क्या हुआ तब तक मैं 16 वर्षका हो चुका था और राष्ट्रिय ध्वज लेकर नगर में प्राभात फिरी भी किया करता था यह बाद सन 1921 की ही है और इसी समय मैंने देश प्रेम पर एक कविता लिखी यही मेरी कविता का मंगला चरन था देखिए तब वो कितने साल के थे? 16 साल के थे उन्होंने क्या किया? राष्ट्रिय धोजलेकर वो नगर में प्राभात फिरी भी की थी और देश प्रेम पर एक कविता भी लिखी थी